In this module, we will discuss about type specimen. What is type specimen? Type specimen एक ऐसा स्पेसिमन है जिसको हम एज ए रेफरेंस मटेरियल के तौर पर म्यूजियम के अंदर महफूज करते हैं। Type Specimen जो है, जब एक रिसर्चर अपनी रिसर्च कर रहा होता है, वो अपने स्पेसिमन की डिस्क्रिप्शन लिख रहा होता है, तो उस रिसर्चर्स के सामने जो स्पेसिमन्स अवेलेबल होते हैं जिसकी बेस के ऊपर वो ओरिजिनल डिस्क्रिप्शन करता है, उनमें से वो किसी एक स्पेसिमन को सिलेक्ट करता है और इस स्पेसिमन को एज ए रेफरेंस मटेरियल के तौर पर म्यूजियम के अंदर सबमिट करता है। ये जो Type Specimen है ये बाद में आने वाले जो रिसर्चर्स हैं उनके लिए रेफरेंस का काम करता है। अगर कोई भी रिसर्चर अपने जो स्पेसिमन्स हैं उनको इस रेफरेंस सैंपल के साथ कंपेयर करना चाहे तो वो इस जो स्पेसिमन है इसका जो म्यूजियम आईडी है उसकी बेस के ऊपर इस स्पेसिमन को आसानी से तलाश कर सकता है और इसके करेक्टर्स को स्टडी कर सकता है और अपने सैंपल्स को इस सैंपल के साथ कंपेयर कर सकता है। अब जब एक रेफरेंस स्पेसिमन जो है इसको म्यूजियम के अंदर महफूज किया जाता है तो हमें कुछ करेक्टर्स का, हमें कुछ चीज़ों का ख्याल करना पड़ता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि हमें उस स्पेसिमन की जो प्रिसाइज टाइप लोकेलिटी है वो मेंशन करना होती है। टाइप लोकेलिटी क्या है? टाइप लोकेलिटी बेसिकली वो जगह है जहां से इस Type Specimen को कलेक्ट किया गया हो। तो प्रिसाइज तरीके से टाइप लोकेलिटी और दूसरे जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं वो मौजूद होने चाहिए। उसके साथ ये जो स्पेसिमन है जिसको हमने Type Specimen के तौर पर महफूज करवाया म्यूजियम के अंदर एक स्पेसिफिक म्यूजियम आईडी के साथ, इसका सेक्स क्या है, ये एक मेल स्पेसिमन है या फिर फीमेल स्पेसिमन है, ये क्लियरली मेंशन होना चाहिए। उसके साथ ये जो स्पेसिमन है ये किस डेवलपमेंटल स्टेज से बिलोंग करता है, ये लार्वी है, ये अडल्ट है, किस फॉर्म के अंदर है, ये क्लियरली मेंशन होना चाहिए। इसी तरीके से ये जो Type Specimen है इसको जब टाइप लोकेलिटी से कलेक्ट किया तो किसने कलेक्ट किया, कलेक्टर का नाम क्या था, वो क्लियरली मेंशन होना चाहिए। इसी तरीके से ये जो स्पेसिमन है इसका एक प्रॉपर आईडी नंबर रखा जाता है ताकि बाद में आने वाले जो रिसर्चर हैं जब इसको रेफरेंस के तौर पर यूज़ करें तो इस जो स्पेसिमन नंबर है इसकी बेस के ऊपर वो आसानी से इस स्पेसिमन को आइडेंटिफाई कर सकें, म्यूज़ियम के अंदर आसानी से आसानी से इसको ट्रेस कर सकें। इसी तरीके से जब इसकी टाइप लोकेलिटी जो है मेंशन की जाती है तो इसके ऑल्टीट्यूड्स जो है मेंशन किए जाते हैं कि कितने ऑल्टीट्यूड से इसको कलेक्ट किया गया, इसके प्रॉपर कोऑर्डिनेट जो है मेंशन किए जाते हैं। उसके अलावा अगर इसको कहीं डेप्थ से कलेक्ट किया गया है तो कितने मीटर जो है डेप्थ से इस एनिमल की कलेक्शन की है उसका भी क्लियरली मेंशन करना चाहिए। इसके अलावा अगर ये जो स्पेसिमन है ये एक फोसल है तो फिर इसके बारे में जो है इसका जो जियोग्राफिकल होरिजोन है उसके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन मौजूद होनी चाहिए। अब जब भी एक पब्लिकेशन की जाती है जिसके अंदर एक Type Specimen का हवाला दिया जाता है तो उससे पहले ज़रूरी है कि ये जो Type Specimen है इसको म्यूज़ियम के अंदर सबमिट करवाया गया हो। उसके अलावा जो इसका जो डेजिग्नेशन है वो क्लियर होना चाहिए और वो उसके अंदर कोई एम्बिग्यूटी मौजूद ना हो। उसके अलावा जब भी एक Type Specimen म्यूज़ियम के अंदर महफूज करवाया जाता है तो उसके लिए जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हैं उसके, जिस तरह से हमने कहा कि उसकी टाइप लोकेलिटी क्या थी, उसके बाद उसको किस डेट में कलेक्ट किया गया, कलेक्टर का नाम क्या था, उसका ऑल्टीट्यूड क्या था, उसके अलावा उसके कोऑर्डिनेट्स क्या थे, उसका सेक्स क्या था, ये तमाम इंफॉर्मेशन मौजूद होनी चाहिए ताकि आसानी से कोई भी जो रिसर्चर है बाद में इस स्पेसिमन को ट्रेस कर सके।